हलो जी, नमस्कार, आपका अपना यूट्यूब चैनल एक्जाम टुटोरियल तरियम में और यहाँ पर आज समझ ये भर्ब अर्थात किरिया किसको कहेंगे तो वर्ब अर्थात किरिया किसे कहेंगे भर्ब वह सब्द है जिससे किसी काम के करने की बोध होता है या उसकी दशा की बोध होता है या फिर स्वामित्तों की बोध होता है जैसे उदाहरन के तौर पर आप समझ ये, उदाहरन में अगर हम कहें राजेश is ill, राजेश बीमार है तो उसकी किस चीज की स्थिती यहाँ पर दीखाई जा रही है उसकी दसा की स्थिती दिखाई जारी कि उसकी स्थिती अभी अवस्था कैसा है फिर अगर दूसरा उदाहरन हम ले यहाँ पर राजेश इट्स राजेश क्या करता है खाता है तो यहाँ पर कुछ काम के करने की बोध हो रहा है तो यहाँ पर एक्षन का बोद हुआ और पहली उदाहरण में किस चीज का बोद हुआ एस्टेट का अब आईए पोसेशन का उदाहरण लेते हैं राजेश हैस अमारकर राजेश के पास क्या एक मारकर है मीन्स इस मारकर पर स्वामित्यो का बोद हो रहा है मीन्स यहाँ पर इस मारकर पर अधिकार किसका है तो राजेश का है तो आईए इस परकार आप भर्व का परिभाशन समझ लिए उदाहरण समझ लिजिए फिर आम लोग नेक्स्ट इसी परकार के सौट वीडियो में मिलते हैं के लिए बहुत बहुत धन्यवाद